Welcome to sports Yaari और बात करेंगे आईपीएल की। आईपीएल में हालांकि मुंबई इंडियंस की परफॉर्मेंस जो है आप सभी देख रहे होंगे, जो सेकंड लेग स्टार्ट हुआ उसमें कुछ खास रही नहीं है, टीम स्ट्रगल कर, लेकिन बावजूद इसके जो मुंबई इंडियंस के फैंस हैं उन्होंने KKR जिन्होंने उनको बुरी तरह से हराया है और CSK जो इस सीजन में बहुत बेटर प्लेस्ड है, दोनों की खिंचाई कर दी और खिंचाई की वजह है rohit sharma. तो पूरा क्या मामला इस वीडियो में आपको बताएंगे और MI के फैंस को ये थोड़ी बहुत जो राहत कहां से मिल रही है उसका सोर्स भी बताएंगे। तो सबसे पहले आपको ये बता दें कि भाई rohit sharma ने KKR के अगेंस्ट थाउजेंड प्लस रन स्कोर करे और इकलौते ऐसे वो प्लेयर बने जिन्होंने किसी एक पर्टिकुलर फ्रेंचाइजी के अगेंस्ट थाउजेंड का जो बैरियर है वो क्रॉस किया है। तो अपने आप में एक अचीवमेंट है जिसके बारे में चर्चा भी कल खूब हुई। तो यहीं से शुरुआत होती है। चलिए पहले आपको दिखाते हैं कोलकाता का वो एक Tweet जो मुंबई के लिए एक राहत की खबर बना है और जिसकी वजह से उनकी खूब जो है ट्रोलिंग चल रही है। Tweet आपकी स्क्रीन पर है जहां पर लिखा हुआ है 8 जनवरी 2011 का ये Tweet है, यानी कि ऑक्शन डे, जहां पर KKR ने जब rohit sharma को पिक किया गया मुंबई इंडियंस द्वारा तो वहां पर Tweet किया। उन्होंने लिखा था वो that surprisingly high price MI Paltan by Rohit Sharma for two million dollars. Two million dollars यानी कि उस वक्त पर 9 करोड़ 20 लाख की रकम थी और उस वक्त पर बड़ी चर्चा हुई थी। rohit sharma उस ऑक्शन में उस दिन पर फोर्थ हाईएस्ट जो कहें कि भाई फोर्थ कॉस्टलीस्ट प्लेयर थे, वहां पर उस दिन गौतम गंभीर को KKR ने लिया था, सबसे महंगे वो लिए गए थे। उसके बाद यूसुफ पठान, रॉबिन उथप्पा और rohit sharma. तो अब ये Tweet जो है वो कहते हैं ना एक तरीके से उनके पीछे एक तरीके से लग गया, क्योंकि उसके बाद हम सभी को पता है कि भाई rohit sharma ने मुंबई इंडियंस के साथ क्या किया है और इन पर्टिकुलर कोलकाता नाइट राइडर्स एक ऐसी ओपोनेंट रही है जहां पर rohit sharma का बल्ला जो है और ज्यादा जो है जमकर बरसा है। किसी भी आप ओपोनेंट देखेंगे सबसे ज्यादा रन रोहित के KKR के अगेंस्ट थाउजेंड प्लस रन रिकॉर्ड है। साथ ही साथ ईडन गार्डन से जो उनका लव अफेयर है वो आईपीएल में भी कंटिन्यू हुआ है और कोलकाता के अगेंस्ट वहां पर भी जमकर उनका बल्ला बोला। तो फैंस ने क्या क्या लिखा उनके लिए आपको अब एक एक करके वो दिखाते हैं। तो सबसे पहला Tweet आपको दिखाते हैं और उसमें क्या कुछ कहा है मुंबई इंडियंस के फैंस ने ये भी आपको बताएं। आर्यन अंडरस्कोर ओपी, अच्छा ओपी का तो आजकल जमाना ही चल रहा है, तो ओपी भाई लिख रहे हैं and now Hitman has scored the highest runs against KKR and most successful captain. तो ये मजे ले लिए गए यहां पर साफ तौर पर। अगला Tweet, अगर अगले Tweet की तरफ बढ़े, वहां पर जेनी एंजल है जो लिख रहे हैं now he has scored thousand runs against KKR, जो कि कल का Tweet है, कल जो परफॉर्मेंस उनकी रही थी मैच के चलते चलते उन्होंने साथ सामने लिखा था। अगले Tweet बढ़ेंगे तो अगेन आपको फिर से रिमाइंडर कि भाई उन्होंने KKR को रिप्लाई करते हुए बताया कि भाई इतनी बड़ी रकम इसलिए दी गई क्योंकि इस प्लेयर की एबिलिटी ये है। आप देख लीजिए 1 2 3 4 5, पांच की पांच आईपीएल ट्रॉफीज जो है मुंबई इंडियंस ने rohit sharma की कप्तानी में जीती जब 2013 में रोहित को कप्तान बनाया गया। अब चलिए जी आगे बढ़ते हैं। ये अगेन Tweet है जिसके ऊपर पूरी चर्चा हो रही है। 8 जनवरी 2011 ऑक्शन वाला दिन जब rohit sharma को 2 मिलियन डॉलर में मुंबई इंडियंस ने खरीदा था। डेक्कन चार्जर्स के साथ वो एसोसिएटेड थे। उसके बाद मुंबई का तो मुंबई को तो अंदाजा था कि भाई rohit sharma से हमको क्या मिलने वाला है, लेकिन शायद कोलकाता को उतना ज़्यादा भरोसा नहीं था रोहित पर, या ये कहें कि उस दिन वो मिसरीड कर गई सिचुएशन, जिसका खामियाजा उन्हें आज तक भुगतना पड़ रहा है। अब आगे बढ़ते हैं जी, आगे का Tweet क्या है। ये रत्नीश लॉयल सचिन फैन, बड़ा ही एक्टिव एक ट्विटर हैंडल है और क्रिकेट ट्विटर जिसे कहते हैं, वहां पर बड़ा एक्टिवली आप इनके ट्वीट्स देख सकते हैं। तो उन्होंने ईडन गार्डन्स के बारे में बताया कि भाई उन्होंने ईडन गार्डन्स में ऐसी परफॉर्मेंसेज रोहित ने दी हैं कि उसको उन्होंने रोहित गार्डन बना दिया है। अब आपको बताएंगे कि भाई चेन्नई सुपर किंग्स क्यों अब निशाने पर है, क्योंकि चेन्नई सुपर किंग्स का तो अभी तक जिक्र नहीं हुआ, ना कोलकाता ने मैच खेला, ना चेन्नई के अगेंस्ट थाउजेंड प्लस रन स्कोर हुए। लेकिन जैसे बताया मैंने कि भाई ऑक्शन के दिन पर एक Tweet ये था KKR की तरफ से। अब आपको दिखाते हैं कि चेन्नई की तरफ से क्या एक Tweet आया था जिसकी वजह से दोबारा जो है चेन्नई भी निशाने पर है मुंबई इंडियंस के फैंस पे। Tweet आपकी स्क्रीन पर जो है आप अगला देखेंगे, जो चेन्नई और rohit sharma से रिलेटेड है और कैसे 2011 ऑक्शन के वक्त पर वो Tweet आया था और उसके बाद क्या कुछ चेन्नई की तरफ तरफ से कहा गया और उसके बाद उसके कॉन्सिक्वेंसेस कैसे आज की तारीख में जो है चेन्नई सुपर किंग्स को भी थोड़े से झेलने पड़ रहे हैं। ये एक Tweet किया था अरुण कुमार अंडरस्कोर एन ने, उन्होंने कहा था कि भाई rohit sharma ऑक्शन में अवेलेबल हैं और उनको आप ले लीजिए। तो उन्होंने Tweet करके लिखा था कि no CSK will not bid for rohit sharma. तो ये Tweet चेन्नई सुपर किंग्स ने अपने हैंडल से किया था कि भाई CSK जो है rohit sharma के लिए नहीं जाएगा ऑक्शन में। उसके बाद अब देखिए कि चेन्नई के फैंस ने क्या क्या उनको इन रिप्लाई दिया है। तो ये सबसे मुझे प्यारी तस्वीर लगी क्योंकि यहां पर उन्होंने तीनों फाइनल जो अगेंस्ट चेन्नई सुपर किंग्स खेले गए और उन्होंने याद दिलाया कि भैया ठीक है, आपने कहा था कि no CSK will not bid for rohit sharma, तो उसका आप देख लीजिए अंजाम क्या हुआ है। तीन फाइनल है बैक टू बैक आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन में, और कैसे मुंबई इंडियंस ने वहां पर जीत दर्ज करी है 2013, 2015 और 2019 का आखिरी फाइनल, जहां पर बड़ा ही क्लोज कॉन्टेस्ट हुआ था और लसित मलिंगा की जो आखिरी आईपीएल डिलीवरी साबित हुई है वहां पर शार्दुल को एलबीडब्ल्यू करके उन्होंने आईपीएल का खिताब अपने नाम किया था। तो यहीं पर बात नहीं थमी, और भी ट्वीट्स हैं एक एक करके वो भी आपको दिखाते हैं स्क्रीन पर कि कैसे चेन्नई के फैंस जो हैं छोड़ नहीं रहे कोई भी कसर वहां पर मजे लेने की। भरत ने भरत 45 rohit sharma का आपको पता है कि जो जर्सी नंबर है 45 है, तस्वीरें भी आप देख सकते हैं rohit sharma, उन्होंने बस प्यारा से एक रिप्लाई किया है थैंक यू CSK की, बहुत बहुत मेहरबानी, आप लोगों ने तय कर लिया था कि भाई ऑक्शन में नहीं जाएंगे, जिसके बदौलत rohit sharma हमें मिले और हमारी परफॉर्मेंसेज आप देख सकते हैं। ये आपको बड़ा ही आपको दिखता होगा एज अ मीम, आप तमाम कुछ भी चीज़ें हो जाएं आपको ये शख्स जरूर दिखते हैं वहां पर जब भी मीम्स की बात है। तो उन्होंने लिखा है तौबा तौबा तौबा, सारा मूड खराब कर दिया, यानी कि कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए था जो पिछला हमने बात करी भाई कैसे कोलकाता के लिए भी लगातार जो है उनकी भी खिंचाई चल रही है। चलिए वापस अगर क्रिकेट पर आए तो यहां पर तो साफ है कि भाई मुंबई इंडियंस वो पांचवें में छठा नंबर अभी ऐड करने में थोड़ा स्ट्रगल कर रही है। अभी तक की परफॉर्मेंस देखेंगे तो मुंबई की उस तरीके से आई नहीं है। पहले मुकाबले में rohit sharma नहीं थे, दूसरे में रोहित वापस आए, बट परफॉर्मेंस फिर भी अभी नहीं आई है। लेकिन हार्दिक पांड्या उन पर तो सवाल बने हुए हैं और उनकी परफॉर्मेंस भी नहीं आ रही, और as a unit batting unit specially जो है मुंबई बहुत ज्यादा स्ट्रगल कर रही है। और अगर ऐसा ही रहा तो शायद हो सकता है KKR और चेन्नई के फैंस जो हैं वापस इन पे अपना जवाब, क्योंकि अब फ्रेंचाइजी तो जवाब नहीं लिख पाएगी लेकिन फैंस जरूर वापस आपको याद दिलाएंगे कि भाई आपने हमारे मजे लिए थे, अब वक्त हमारा है मजे लेने का, क्योंकि ऑलरेडी आप देख सकते हैं आईपीएल में फैंस बड़े इन्वॉल्व रहते हैं और एक दूसरे की टांग खींचने का कोई भी मौका नहीं छोड़ते हैं। तो लेट्स सी किस तरीके से डिफेंडिंग चैंपियंस यहां से रिस्पॉन्ड करते हैं और यहां से वापसी करते हैं। तो ये थी पूरी कहानी कि कैसे मुंबई स्ट्रगल करने के बावजूद फैंस को कुछ कुछ दे पाई है और उसका बड़ा रीजन है rohit sharma हिटमैन, जिनका ये 2011 का Tweet जो है, चाहे वो KKR का है चाहे वो CSK का है, आज उनको थोड़ा सा भारी पड़ रहा है। तो अगर वीडियो और इन्फॉर्मेशन पसंद आई तो लाइक जरूर करें, शेयर करें और Subscribe करें Sports yaari को। इसी तरीके से हम आपके साथ बने रहेंगे। इसके अलावा BalleBaazi में आपके पास मौका है कि आप टीम्स बनाएं, लगातार हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। फ्री रोल का कॉन्टेस्ट है, वहां पर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जाएं रजिस्टर करें, अपनी टीम्स बनाएं। इसके अलावा जो है अगर आप फर्स्ट टाइम यूजर हैं तो Sign up Bonus आपको हंड्रेड रुपीज मिल सकता है अगर आप Sign up Code YAARI यूज करेंगे। तो यारी कोड यूज करिए, hundred rupees sign up bonus मिलेगा और फ्री रोल तो आपके लिए है ही है। साथ ही साथ फिनाले में यानी कि आईपीएल फाइनल में बुलेट जीतने का मौका आपके पास रहेगा। तो ये थी फिलहाल अपडेट लेटेस्ट की फैंस कैसे जो है एक दूसरे की टांग खींच रहे हैं। और भी न्यूज़ एंड अपडेट्स हम आपके साथ लेकर जुड़ते रहेंगे। फिलहाल इजाजत, बहुत बहुत शुक्रिया।